नमस्कार बच्चों, आज हम बात करेंगे हिंदी व्याकरण की। व्याकरण क्या होती है? किसी भी भाषा को ठीक से बोलना है, ठीक से लिखना है या ठीक से उसको समझना है तो उसके लिए हमें कुछ नियमों की जानकारी होनी आवश्यक है। उन्हीं नियमों को हम व्याकरण कहते हैं। आज हम हिंदी व्याकरण में समझेंगे वाच्य को। वाच्य क्या होता है, वाच्य के कितने भेद होते हैं, कितने प्रकार होते हैं, वाच्य की पहचान क्या होती है और आपकी परीक्षा में, आपके एग्जाम में किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जाएंगे और आप उनको कैसे करोगे, ये सब कुछ हम यहाँ पर डिस्कस करेंगे। हिंदी व्याकरण में वैसे हिंदी की अगर बात करें तो हिंदी में स्कोर करना इजी रहेगा आपके लिए, आप इजीली स्कोर कर सकते हो। लेकिन व्याकरण की अगर बात करें तो उसमें प्रैक्टिस से आप स्कोर नहीं कर सकते। आपने अगर 500, 1000 कितने भी MCQs कर लीजिए, जब तक आपका कंसेप्ट क्लियर नहीं है तब तक आप श्योर नहीं हो सकते कि आप व्याकरण में पूरा स्कोर कर पाओगे। और सबसे इम्पोर्टेंट जो पार्ट रहेगा आपके हिंदी की परीक्षा का, हिंदी के एग्जाम का, वो व्याकरण ही रहने वाला है। क्योंकि यहाँ पर अगर आप अच्छा स्कोर कर लेते हो, it means आपके चांसेस रहेंगे कि आप आउट ऑफ आउट भी स्कोर कर सकते हो हिंदी में और आपकी ओवरऑल परसेंटेज है वो ऊपर की तरफ जाएगी। तो चलिए शुरुआत करते हैं हम आज के इस वीडियो की और समझेंगे हम वाच्य को। सबसे पहले हमें समझना कि वाच्य क्या होता है। आपने इंग्लिश में वॉइस किया है, किया ना आपने, एक्टिव वॉइस, पैसिव वॉइस किया, वही हिंदी में वाच्य होते हैं। वाच्य का प्रयोग आप भी करते हो, मैं भी करता हूँ, हम सभी आम बोलचाल की भाषा में वाच्य की बात करते हैं, लेकिन कभी हमने इस तरफ ध्यान नहीं दिया कि ये कौन सा वाच्य है। अब हमें उसी को ठीक तरीके से ध्यान देना है। यानी वाच्य कोई नई चीज़ नहीं है, आम बोलचाल की भाषा में आप बोलते भी हो, पढ़ते भी हो और कई बार आपने सुना भी है। तो वाच्य क्या होता है कि क्रिया के जिस रूप से, क्रिया के जिस रूप से ये पता चले कि वाक्य में कर्ता प्रधान है, कर्म प्रधान है या भाव प्रधान है, उसे हम वाच्य कहते हैं। सिंपल सी चीज़ है। एक वाक्य दिया गया है, हमें ये देखना कि ये वाक्य में कर्ता प्रधान है, उसके ऊपर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, कर्म प्रधान है, कर्म के ऊपर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, या फिर भाव प्रधान है, भाव के ऊपर ज़्यादा जोर दिया जा रहा है, वो हमारा वाच्य होगा। यानी कि इन तीनों चीज़ों का हमें पता चलता है तो उसे हम वाच्य कहेंगे। ओके, दूसरे शब्दों में अगर कहें तो क्रिया के जिस रूप से हमें यह पता चलता है कि वाक्य में जो क्रिया है, ठीक, जो क्रिया दी गई है उसमें चलाने वाला कौन है, यानी कर्म के अनुसार चलती है वो क्रिया, कर्ता के अनुसार या फिर वो भाव के अनुसार, तो उससे हम वाच्य कहेंगे। अब मैं एग्जाम्पल दे रहा हूं क्योंकि हम एग्जाम्पल के साथ समझेंगे, सब कुछ बिल्कुल आपका क्लियर हो जाएगा यहाँ से, जो हम जो भी इस वीडियो में पढ़ने और समझने वाले हैं। यहाँ देखिए, रंजन पुस्तक बेच रहा था, रंजन पुस्तक बेच रहा था। पहले आप वाक्य देखिए तीनों। दूसरा देखिए, पुस्तक बेची जा रही थी, वह पुस्तक बिक रही थी। ओके, तीसरा, हमसे यहाँ नहीं बैठा जाता, हमसे यहाँ नहीं बैठा जाता। तो ये तीन वाक्य हो गए। अब जो पहला हमारा वाक्य है, बेच रहा था रंजन, क्या कर रहा था, पुस्तक बेच रहा था। इसमें रंजन की प्रधानता है। किसके बारे में, रंजन क्या यहाँ पर करता है। ओके, तो रंजन पुस्तक बेच रहा था, तो इसमें पूरे वाक्य में प्रधान क्या करता है, रंजन पुस्तक बेच रहा था। इसमें देखिए एक बार फिर से मैं वही दिखाता हूं आपको, रंजन पुस्तक बेच रहा था, इसमें अगर हम बात करें लिंग की बात करें, वचन की बात करें, तो किसके अनुसार है? वो रंजन के अनुसार है। अगर रंजन बदल जाए, यहाँ पे कविता हो जाए, कविता पुस्तक बेच रही थी, ये देखिए बदल गया ना, यहाँ पे लिंग बदल जाएगा, तो यानी कि कर्ता के अनुसार सब कुछ हो रहा है। जो वचन है, जो लिंग है, वो किसके अनुसार बदल रहा है? कर्ता के अनुसार। तो यहाँ पे कर्ता प्रधान है, तो ये क्या है? कर्तृवाच्य होते हैं, जहाँ पे कर्ता प्रधान होता है। अब दूसरा वाक्य देखिए, बेची जा रही थी, क्रियापद का उद्देश्य बेचने वाले व्यक्ति के बारे में बताना नहीं है। यहाँ पे बे, पुस्तक बेची जा रही थी, वह पुस्तक बिक रही थी, यानी इसमें कर्ता प्रधान नहीं है। कर्ता ज्ञात भी हो या अज्ञात भी हो, लेकिन मैटर नहीं करेगा वो कर्ता। यहाँ पे पुस्तक बेची जा रही थी, ये मैटर करा, पुस्तक बेची जा रही थी, ये मुख्य है, क्रम प्रधान है, इसलिए ये क्या है? ये आपका क्रमवाच्य है। ओके, पुस्तक बिक रही थी, ये भी क्रमवाच्य है। क्लियर। अब तीसरा वाक्य देखिए, तीसरे वाक्य में ये होगा कि हमसे यहां नहीं बैठा जाता। अब हमसे यहां नहीं बैठा जाता तो बैठा जाता, यहां क्रिया के साथ क्रम भी संभव नहीं है, ठीक। यहां पे कर्ता नहीं, कर्ता के ऊपर बल है, यहाँ पे भाव के ऊपर बल है, बैठा नहीं जाता। ओके, तो यहाँ भाव के ऊपर, तो ये भाववाच्य, यानी यहाँ हमने इन एग्जाम्पल से क्या देखा कि जहां पर कर्ता प्रधान हो वो हमारा कर्तृवाच्य हो जाएगा, जहां पे कर्म के ऊपर जोर दिया जा रहा हो वो क्रमवाच्य हो जाएगा, और जहां पर भाव के ऊपर जोर दिया जा रहा हो वो भाववाच्य हो जाएगा। अब इतनी चीज तो समझ में आ गई, लेकिन पहचान कैसे करेंगे? चलिए इनको थोड़ा सा हम डीपली और समझने की कोशिश करेंगे कि जो कर्तृवाच्य है, क्रमवाच्य और भाववाच्य कहाँ पर होते हैं। तो तीन वाच्य के भेद हो गए, कितने भेद हो गए? तीन भेद हो गए। सबसे पहले हम बात करें कर्तृवाच्य की, कि जब वाक्य के क्रिया के लिंग, वचन, पुरुष, कर्ता के लिंग, वचन और पुरुष के अनुसार हो तो उसे हम कर्तृवाच्य कहेंगे। यानी कि उसमें क्या होगा कि जो लिंग होगा, ओके, वचन होगा, पुरुष होगा, ओके, किस प्रकार का पुरुष है वो किसके ऊपर डिपेंड करेगा, वो कर्ता के ऊपर अगर डिपेंड करेगा तो वहां पे कर्तृवाच्य होगा। जैसे रमेश केला खाता है, ठीक, अब ये क्या करता है, अब हमें क्या करना है, थोड़ा सा सिंपल सी ट्रिक बताता हूँ कि जहां पर कर्तृवाच्य होगा उसमें क्या करना है कि जो कर्ता है, पहली चीज तो कर्ता दिया होगा, पहली चीज कर्ता दिया होगा, दूसरी चीज जो कर्ता दिया गया है उसमें अगर वो दिया गया है पुल्लिंग तो उसकी जगह स्त्रीलिंग कर लेना, ओके, लड़का दिया लड़की कर लेना, लड़की दिया लड़का कर लेना। फिर ये देखना कि क्या उससे वाक्य बदल रहा है, उसमें लिंग के अनुसार आ, कुछ एक्टिविटीज चेंज हो रही है, आपको ये देखना है। ओके, जैसे वचन में है, लिंग में है, क्या बदलाव आ रहा है, अगर बदलाव आ रहा है तो वहां पे कर्ता प्रधान है। जैसे रमेश केला खाता है, अब यहाँ पे रमेश की जगह हमने बिंदिया कर दिया, बिंदिया केला खाती है, खाता की जगह खाती हो गए, मतलब यहाँ पे बदलाव किसके अनुसार हो रहा है, कर्ता के अनुसार हो रहा है, इसका मतलब यहाँ पे कर्ता प्रधान है, यहाँ पे कर्तृवाच्य होगा। जैसे दिनेश पुस्तक पढ़ता है, दिनेश पुस्तक पढ़ता है, खुशी पुस्तक पढ़ती है, तो यहाँ पे बदलाव आता ना, इसका मतलब यहाँ पे कौन प्रधान है, कर्ता प्रधान है। एक चीज तो ये कि देखने से ही पता चल जाता है, पढ़ने से ही पता चलेगा।
पढ़ने से पता नहीं चला तो आपको ऐसे करना है कि उसकी जगह बदल के देखो, और अगर उसमें क्रिया बदलती है, अगर उसमें वचन बदलते हैं तो इसका मतलब वहां पर कर्तृवाच्य है। ओके, यानी कि कर्तृवाच्य में क्या होता है, कर्ता है वो प्रधान होता है, उसी के अनुसार यहाँ पर बदलाव आएंगे। दूसरा होता है आपका क्रमवाच्य। ठीक, क्रमवाच्य में क्या, क्रम प्रधान होता है। इसमें क्रम प्रधान है, जहां पर क्रम प्रधान उसे हम क्रमवाच्य कहेंगे। ओके, और क्रम के अनुसार ही क्रिया का लिंग वचन बदलाव होंगे। जैसे मीरा ने दूध पिया, मीरा ने दूध पिया। अब मीरा ने दूध पिया की जगह अगर हम यहां पर कर दें रवि ने दूध पिया, बदला यहां पर कुछ? कुछ नहीं बदला, यानी कि यहां पे कर्ता प्रधान नहीं है, यहां पे कर्म प्रधान है। ओके, कर्ता प्रधान नहीं है। जैसे मीरा ने पत्र लिखा, अब मीरा ने पत्र लिखा, श्याम ने पत्र लिखा, रवि ने पत्र लिखा, रानी ने पत्र लिखा, कोई फर्क नहीं पड़ा। सभी बच्चों ने पत्र लिखा, कोई फर्क नहीं पड़ा। बच्चे थे, बच्चों हो गए तो भी कोई फर्क नहीं पड़ा। इसका मतलब कर्ता प्रधान नहीं है। यहां पे क्या है, ये जो पत्र है ये प्रधान है। अब पत्र की जगह कविता लिख दो, मीरा ने कविता लिखी हो गया, पत्र लिखा था ना, लिखी हो गया। अब किससे फर्क पड़ा, ये जो कर्म है, जो काम किया जा रहा है, उस काम से फर्क पड़ा। जैसे मीरा ने दूध पिया, मीरा ने दूध पिया, अब ये हो कि खाना हो जाए तो खाना खाया हो गया, अब खाना से ये बदला है, बदला ना, यानी कि कर्म से बदलाव आया, न कि कर्ता से बदलाव नहीं आया। चाहे यहाँ पे मीरा हो, चाहे यहाँ पे नीरा हो, चाहे यहाँ पे बच्चे हो, चाहे बच्चा हो, कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यानी कि यहाँ पे कर्म है वो प्रधान है। तो आपको ऐसे बदल करके देखना है, दस सेकंड लगेंगे, बदल के चेंज करके देखोगे तो आपको पता चल जाएगा कि यहाँ पे कर्ता प्रधान नहीं है। फिर देखना कर्म प्रधान है, कर्म को चेक करना है, दोनों नहीं तो इसका मतलब तीसरा हो गया। That's all. यानी कि अगर आपको कर्तृवाच्य और क्रमवाच्य दोनों समझ में आ गए तो तीसरा समझ में नहीं आया, समझने की जरूरत नहीं है, ये दोनों नहीं है, इसका मतलब तीसरा है, भाववाच्य होगा। क्लियर। यहाँ पे देखिए कि पहले में मीरा क्या है, कर्ता स्त्रीलिंग है, परंतु पिया क्रिया का क्या है, एक वचन है, पुल्लिंग रूप है और क्रम के अनुसार आया। एक और चीज मैं आपको बताता हूं कि जो क्रमवाच्य होगा वो सकर्मक क्रिया होगी। क्या होगा, सकर्मक क्रिया होगी। अब ये सकर्मक क्या होता है, उसमें कर्म जरूर दिया होगा, कर्म, काम, क्या काम किया जा रहा है वो क्या जरूर दिया होगा। ओके, और जो भाववाच्य करेंगे उसमें अकर्मक क्रिया होगी। ठीक, तो ये समझ में आ गया ना, यानी कि इसमें क्या होगा कि जो भी इसमें लिंग या वचन बदलेंगे वो इसके अनुसार बदलेंगे, जो कर्म है उसके अनुसार। और जो कर्तृवाच्य था किसमें बदल रहे थे, वो इसके अनुसार बदल रहे थे, कर्ता के अनुसार। क्लियर, तो वो होगा क्रमवाच्य। अब हम यहाँ पर देखिए कि ध्यान रखने योग्य बात क्या है कि जो भी आपका क्रमवाच्य होगा वो सकर्मक क्रिया होगी, यानी कि उसमें कर्म जरूर दिया होगा। कर्म नहीं दिया, क्रम गायब है, इसका मतलब वहां पे क्रमवाच्य तो हो ही नहीं सकता ना। क्लियर। अब हम बात करेंगे तीसरे भाववाच्य की।
अब भाववाच्य में देखिए, भाववाच्य में क्रिया के जिस रूप में न तो कर्ता चौधरी हो, न तो कर्ता प्रधान हो, न ही कर्म प्रधान हो, बल्कि वहाँ पर भाव प्रधान हो, वहाँ पे होगा आपका भाववाच्य। ओके, और इसमें अकर्मक क्रिया होगी, यानी कि कर्म नहीं दिया होगा, कर्म नहीं दिया होगा। और आमतौर पे निषेधार्थ वाक्य होते हैं, नहीं वाले वाक्य होते हैं आमतौर पे, ऐसा नहीं कि हमेशा होंगे, आमतौर पे होंगे। इसमें हमेशा पुल्लिंग होगा, क्रिया सदैव क्या होगी, पुल्लिंग में होगी। ओके, और इसमें अन्य पुरुष एक वचन की तरह ही होते हैं। ओके, ये सब कुछ दिया होता है। तो एक बार थोड़े एग्जाम्पल देखिए ताकि और समझ पाओ। इसमें क्या होगा, ना तो कर्ता प्रधान है ना ही कर्म प्रधान है। यहाँ पे क्या प्रधान है, भाव प्रधान है। यहाँ देखिए, मोहन से टहला भी नहीं जाता। ओके, यहाँ पे मोहन से टहला भी नहीं जाता, रानी से टहला भी नहीं जाता, यानी कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ता कर्ता कौन है। ठीक, यहाँ पे टहला भी नहीं जाता, इसके ऊपर ज्यादा जोर है। ओके, कर्म भी नहीं दिया गया ना, यहाँ पे कौन सा काम किया जा रहा है, यहाँ पे टहला नहीं जाता, भाव है, जो अर्थ है उसके ऊपर ज्यादा जोर दिया जाता। मुझसे उठा नहीं जाता, धूप में चला नहीं जाता। ओके, तो यहाँ पे न कर्ता प्रधान है न कर्म प्रधान है, बल्कि भाव प्रधान है। ओके, इनकी क्रियाएँ क्या है, भाववाच्य। अब इनमें ध्यान रखने योग्य क्या है भाववाच्य में, यहाँ से समझिए कि ये इस प्रकार के जो वाक्य होते हैं वो ज्यादातर 99% व्यवस्था को, असमर्थता को व्यक्त करते हैं। व्यवस्था या जो असमर्थता है उसको ये व्यक्त करते हैं, असमर्थता यानी कि वो कर नहीं पा रहे हैं किसी काम को, ज्यादातर वाक्य। ओके, ऐसा नहीं है कि सारे ही होंगे, अपवाद हो सकते हैं, लेकिन मोस्टली आप पहचान कर पाओगे। ये मैंने इसलिए दिया क्योंकि आपके एग्जाम में यही आएँगे, जो आपका सिलेबस है उसके अकॉर्डिंग यही आने वाले हैं। दूसरा, इसमें अकर्मक क्रिया होगी, कर्म नहीं दिया होगा कि कौन सा काम किया जा रहा है, वो गायब होता है इसमें, क्योंकि भाव के ऊपर जोर होता है। ठीक, इसमें क्रिया सदैव अन्य पुरुष, पुल्लिंग और एक वचन में ही क्रिया होती है। ठीक, अब दो तरीके हो गए आपके पास इस टाइप के प्रश्न करने के। एक तो पहला यह कि कर्तृवाच्य आप पहचान लो, जिसमें कर्ता प्रधान हो। अगर आपने पुल्लिंग दिया, स्त्रीलिंग चेंज कर दिया तो उसमें बदलाव आएगा वचन में, लिंग में, तो आप पहचान लोगे ना वो क्या कर्तृवाच्य। क्रमवाच्य में यह होगा कि बीच में जैसे पत्र है, पत्र की जगह हमने कविता किया, बदल गया पूरा लिंग वचन, तो हो गया आपका क्रमवाच्य। अब दोनों को अगर आपने कर लिया तो तीसरा अगर भाववाच्य समझ में नहीं आता तो भी काम चलेगा आपका, चलेगा ना, दौड़ेगा। दूसरा ये कि भाववाच्य को समझने में आसान है, इसमें निषेधात्मक होते हैं, ओके, असमर्थता इसमें प्रकट की जाती है, ओके, और इसमें भाव प्रधान होता है। तो ये होंगे आपके तीन वाच्य। अब यहाँ पर मैं आपको काफ़ी सारी प्रैक्टिस करवाने वाला हूँ ताकि आपको आइडिया हो जाए कि किस टाइप के क्वेश्चंस आएँगे और उसमें से कुछ क्वेश्चंस जो बेसिक कंसेप्ट के हैं वो एज it is भी आपके एग्जाम में आ सकते हैं। आपको क्या करना है, क्योंकि हमने ये समझ लिया तो कोशिश करना कि मेरे आंसर देने से पहले, जब तक हम इसको डिस्कस करते हैं, आंसर देने से पहले अपना आंसर, अपना सॉल्यूशन आपको सोचना है, गेस करना है और एंड में आपको बताना है कि इन 31 क्वेश्चंस के बाद आपका स्कोर क्या रहा। क्लियर? ऑनेस्ट रहना, प्रैक्टिस हो जाएगी आपकी। तो चलिए पहला वाक्य देखते हैं। पहला हमारा वाक्य दिया है, राम ने रोटी खाई।
इस वाक्य में क्रिया किसके अनुसार है? अब देखिए तरीका मैंने क्या बताया था उसको बाद में बात करेंगे। चलो पहले देखिए कि कौन सा इसमें वाच्य है। कर्ता इसमें प्रधान है, कर्म प्रधान है, भाव प्रधान है, या इनमें से कोई नहीं। अब देखिए राम ने रोटी खाई, अब सीता ने रोटी खाई, बदला नहीं बदला ना, तो कर्ता तो प्रधान नहीं है, चाहे राम हो चाहे सीता हो चाहे गीता हो चाहे वो रानी हो, वो तो रोटी खाई रोटी खाई रहेगा। इसमें जोर रोटी खाई, रोटी के ऊपर है। रोटी खाई खाना खाया, रोटी की जगह खाना कर देते तो खाया हो जाता, यानी कर्म के अनुसार बदल रहा है। तो यहाँ पे कौन सा वाच्य होगा? कर्म वाच्य होगा। बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा यहाँ पर। क्लियर? इसी तरीके से आपको सॉल्व करने हैं। सेकंड को देखिए, दूसरा हमारा प्रश्न दिया गया, वाच्य के कितने भेद हैं? वाच्य के कितने भेद हैं ये हमें बताने। पहला एक भेद है, दूसरा दो भेद है, तीसरा तीन भेद है, चौथा चार भेद है। तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर है वो सी हो जाएगा, वाच्य के तीन भेद होते हैं। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो आपका दिया गया है कि जिससे ये पता चलता है कि कर्ता के विषय में कुछ कहा जा रहा है या क्रम के विषय में या फिर भाव के विषय में, उसे क्या कहते हैं? ओके, क्या कहते हैं? वाच्य कहते हैं, लिंग कहते हैं, क्रिया कहते हैं, विशेषण कहते हैं, क्या बोलते हैं? जिसमें करेक्ट आंसर आपका ये हो जाएगा, उसे वाच्य कहते हैं। क्लियर? उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट जो फोर्थ चौथा आपका प्रश्न है कि जिस वाक्य में कर्ता प्रधान होता है उसे क्या कहते हैं? पहला क्रम क्रमवाच्य कहते हैं, दूसरा कर्तृवाच्य कहते हैं, तीसरा उसे भाववाच्य कहते हैं, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर है, जहां कर्ता प्रधान हो वो कर्तृवाच्य होता है, तो बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद फिफ्थ पांचवा प्रश्न देखिए, पांचवा प्रश्न है कि जिस वाक्य में कर्म प्रधान होता है उसे क्या कहते हैं? पहला क्रमवाच्य, दूसरा कर्तृवाच्य, तीसरा भाववाच्य, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर है वो क्रमवाच्य ए हो जाएगा। उसके बाद छठा प्रश्न देखिए, छठा प्रश्न दिया गया कि जिस वाक्य में भाव की प्रधानता हो उसे क्या कहते हैं? क्योंकि ये सिंपल से क्वेश्चन है, बेसिक से कंसेप्ट वाले, एक दो इजी क्वेश्चन इस टाइप के भी दिए जा सकते हैं। तो ऑप्शन दिया गया, पहला ये क्रमवाच्य कहेंगे, दूसरा कर्तृवाच्य कहेंगे, तीसरा भाववाच्य कहेंगे, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो भाव की प्रधानता है तो वहां भाववाच्य होगा। ठीक, तो ये बेसिक क्वेश्चन थे। अब उसके बाद हमें इस टाइप के क्वेश्चन मिलेंगे एग्जाम में, जिसे हमें क्या पहचानना है, हमें पहचानना है वहां पर वाच्य कौन सा है। क्लियर? तो यहाँ देखिए पहला जो प्रश्न है कि श्याम आम खाता है, श्याम आम खाता है, इस वाक्य में क्रिया किसके अनुसार हो रही है? ओके, यानी कि इसमें कौन प्रधान है ये हमें बताना है। क्रमवाच्य है ये, कर्तृवाच्य ये, भाववाच्य ये, या फिर यहाँ पर कोई नहीं। अब मैंने तरीका बताया था ना, श्याम आम खाता है, श्याम की जगह हम रानी करके देखते हैं, रानी आम खाती है, बदल गया, खाता की जगह खाती हो गया, मतलब यहाँ पे कर्ता के अनुसार क्रिया हो रही है, कर्म हो रहा है। ओके, कर्ता के अनुसार हो रहा है तो कौन सा होगा ये? आपका कर्तृवाच्य हो जाएगा। ओके, बी आपका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद आठवां प्रश्न देखिए, आठवां प्रश्न है हम नहीं जाएंगे, हम नहीं जाएंगे। अब ये देखिए इसमें क्रिया किसके अनुसार हो रही है, विकल्प दिए गए हमें कर्म, कर्ता, भाव या कोई नहीं। तो इसमें हम नहीं जाएंगे, वह नहीं जाएगी, हो गया ना बदलाव, तो इसका मतलब यहाँ पे भी कर्ता ही प्रधान है, तो ये आपका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर कर्ता के अनुसार क्रिया हो रही है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, तुमसे दूध नहीं पिया जा सकता, तुमसे दूध नहीं पिया जा सकता। इसमें देखिए दूध नहीं पिया जा सकता, खाना नहीं खाया जा सकता। अब देखिए यहाँ पे क्रम बदल जाता है तो इसमें वाक्य में लिंग वचन भी बदल जाएंगे। तो ये किसके अनुसार है? तो पहला क्रम है, कर्ता है, भाव है, कोई नहीं है। किसके अनुसार है? तो यहाँ पे जो आपका करेक्ट आंसर रहेगा वो ए रहेगा। ये क्रम वाच्य है, क्रम प्रधान है, दूध के अनुसार सब कुछ बदल रहा है। और ये देखिए कि यहाँ पे पिया नहीं जाता, तुमसे पिया नहीं जाता, अगर ऐसा होता तो भाववाच्य भी हो सकता था, लेकिन भाववाच्य में क्रम नहीं दिया जाता। यहाँ पे दूध दिया, क्रम दिया है, सकर्मक क्रिया ना, तो ये क्रमवाच्य है। क्रमवाच्य में हमेशा क्रम दिया होगा, भाववाच्य में कभी भी क्रम नहीं दिया होगा, वो अकर्मक क्रियाएं होती है। उसके बाद दसवां देखिए, दसवां जो आपका प्रश्न है कि मुझसे ऐसी बातें नहीं सुनी जाती है, इसमें क्रिया किसके अनुसार हो रही है? मुझसे ऐसी बातें नहीं सुनी जाती है। पहला कर्म, दूसरा कर्ता, तीसरा भाव, चौथा कोई नहीं। तो इसमें मुझसे ऐसी बातें नहीं सुनी जाती है, तो इसमें बातें नहीं सुनी जाती है, बात नहीं सुनी जाती है। ओके, तो यहाँ पे बातें हैं, कर्म दिया है, सकर्मक क्रियाएं हैं, तो इसके अनुसार ही उससे ऐसी बातें नहीं सुनी जाती। अगर मुझसे की जगह उससे कर देते तो ही कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ रहा है किससे? बातों से, यानी कि कर्म प्रधान है यहाँ पर। ओके, सकर्मक क्रिया है, तो यहाँ पर ए आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर? थोड़ा सा अपने कंसेप्ट के ऊपर जोर दे के रखिएगा कि कंसेप्ट को ही आपको समझना है। उसके बाद ग्यारहवां देखिए, अगला जो दिया गया ग्यारहवां है, निशा ने अच्छी कविता लिखी। निशा ने अच्छी कविता लिखी, इस वाक्य में क्रिया किसके अनुसार है? यहाँ विकल्प हमें दिए गए, कर्म के अनुसार है, दूसरा कृत्य के अनुसार है यानी कि कर्ता के अनुसार है, तीसरा भाव के अनुसार है, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसमें निशा ने अच्छी कविता लिखी। अब देखिए यहाँ पे कर्ता प्रधान, निशा ने अच्छी कविता लिखी, ओके, तो निशा है यहाँ पर मुख्य है, ठीक, तो निशा क्या है? कर्ता है, तो यहाँ पे बी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये कर्तृवाच्य है, ठीक। उसके बाद नेक्स्ट देखिए, नेक्स्ट हमें बारहवां दिया गया कि पुलिस ने अपराधी को पकड़ा। इस वाक्य में क्रिया किसके अनुसार ये हमें बताना है। पहला ये क्रमवाच्य है, दूसरा एक कर्ता इसमें प्रधान है, तीसरा भाव प्रधान है, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसमें पुलिस ने अपराधी को पकड़ा, तो यहाँ पे पुलिस है वो मुख्य है इस वाक्य में, वो प्रधान है, उसकी प्रधानता दी गई, कर्ता की प्रधानता दी गई, तो यहाँ पर भी कर्ता प्रधान रहेगा, यानी कि ये भी कर्तृवाच्य होगा आपका। तेरहवां देखिए, तेरहवां है राम से तेज दौड़ा जाता है, राम से तेज दौड़ा जाता है। इसमें देखिए किसके अनुसार क्रिया हो रही है, राम से तेज दौड़ा जाता है, सीता से तेज दौड़ा जाता है, रानी से तेज दौड़ा जाता है, हेमा से तेज दौड़ा जाता है। अब यहाँ पे कुछ भी बदल जाओ उससे यहाँ पर बदलाव नहीं होता, मतलब कर्ता तो प्रधान नहीं है। अब किसके अनुसार है? अब यहाँ पर जो ये देखिए, कर्म तो दिया ही नहीं गया, दिया नहीं गया ना, कर्म तो है ही नहीं इसमें। इसमें तेज दौड़ा जाता है, सीधी क्रिया दी गई है, यानी कि अकर्मक क्रिया है। अकर्मक कहाँ होती है? अकर्मक वैसे या तो हो सकती है कर्तृवाच्य में या हो सकती है भाववाच्य में। तो हमने पहला तो चेक कर लिया कि कर्ता प्रधान नहीं है, तो इसमें कौन प्रधान है? यहाँ पे भाव प्रधान है, तो सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। उसके बाद फोर्टीन्थ देखिए, चौदहवां आपका प्रश्न, हमसे वहां नहीं रहा जाएगा, हमसे वहां नहीं रहा जाएगा। इस वाक्य में क्रिया किसके अनुसार है ये हमें बताना है। पहला दिया गया कर्म के अनुसार, दूसरा कर्तृ के अनुसार, तीसरा भाव के अनुसार है, यानी कि भाववाच्य है यहाँ पर, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो हमसे वहाँ नहीं रहा जाएगा, तो यहाँ पर देखिए हमसे वहाँ नहीं रहा जाएगा, तो यहाँ पे कर्म है नहीं, पहली चीज़, तो कर्म वाच्य तो नहीं हो सकता। दूसरा मुझसे वहाँ नहीं रह जाएगा, हमने बदल के देखा तो कोई फर्क नहीं पड़ा, यानी कि लिंग वचन में बदलाव नहीं आया, इसका मतलब कर्ता भी यहाँ प्रधान नहीं है, तो यहाँ पे प्रधान कौन होगा? भाव रह गया, तो ये आपका सी करेक्ट आंसर हो जाएगा, यहाँ पर भाववाच्य। उसके बाद अगला देखिए पंद्रहवां हमारा प्रश्न है, पक्षियों द्वारा आकाश में उड़ा जा सकता है, पक्षियों द्वारा आकाश में उड़ा जा सकता है। इस वाक्य में क्रिया किसके अनुसार है? ओके, ये हमें बताना है। तो पहली चीज देखिए, पक्षी द्वारा आकाश में उड़ा जा सकता है, पक्षियों द्वारा आकाश में उड़ा जा सकता है, जानवर उड़ते नहीं लेकिन जानवर भी लगा देते तो भी यहाँ पे बदलाव नहीं आ रहा था, यानी कि इस वाक्य में कर्ता तो प्रधान नहीं है। ठीक, दूसरा यहाँ पर देखिए कर्म दिया नहीं गया, काम जो है वो दिया नहीं गया, यहाँ पे भाव ही दिया गया, उड़ा जा सकता है, तो यहाँ पर सी आपका करेक्ट आंसर रहेगा, ये भाववाच्य है। क्लियर। उसके बाद अगला देखिए, अगला दिया गया सोलहवां प्रश्न आपका, मुझसे सर्दियों में नहीं नहाया जाता है। इस वाक्य में किस वाच्य, कौन सा वाक्य वाच्य है यहाँ पर, ये हमें पहचानना है। ठीक, तो यहाँ देखिए मुझसे सर्दियों में नहीं नहाया जाता, उससे सर्दियों में नहीं नहाया जाता, रवि से सर्दियों में नहीं नहाया जाता, या फिर बिंदिया से सर्दियों में नहीं नहाया जाता। हमने अगर यहाँ से बदल के देखते हैं तो यहाँ पर कोई भी फर्क नहीं पड़ा, यानी कि लिंग वचन में बदलाव नहीं आया, तो कर्ता प्रधान यहाँ पर नहीं है। दूसरा यहाँ पर कर्म भी नहीं दिया गया, तो इसमें क्या है, भाव के ऊपर जोर दिया गया, तो ये क्या है, भाववाच्य हो जाएगा, सी आपका करेक्ट आंसर होगा। उसके बाद अगला प्रश्न देखिए, सत्रहवां प्रश्न है, राम तेज दौड़ता है। यहाँ पे ऊपर था राम से तेज दौड़ा नहीं जाता या दौड़ा जाता है, वो अलग था, यहाँ राम तेज दौड़ता है। ओके, अब राम की जगह हमने सीता कर लिया, सीता तेज दौड़ती है। ओके, कविता तेज दौड़ती है। तो ये देखिए जैसे ही हमने यहाँ पर चेंज किया, राम की जगह हमने किया स्त्रीलिंग, तो यहाँ पर बदलाव आया, लिंग में बदलाव आया, आया ना, तो यहाँ पे कर्ता प्रधान है, तो ये आपका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, ये कर्तृवाच्य। उसके बाद अगला प्रश्न देखिए, हम वहां नहीं रहेंगे, यह वाक्य किस वाच्य में है? हम वहां नहीं रहेंगे, यह हमें बताना है। तो हम वहां नहीं रहेंगे, वह वहां नहीं रहेगी, गी। स्त्रीलिंग चेंज करते हुए यहाँ पर लिंग चेंज हो गया। ओके, इसका मतलब यहाँ पर क्या प्रधान होगा? यहाँ पर भी कर्तृवाच्य आपका प्रधान रहेगा। ओके, ये कर्तृवाच्य यहाँ पर कर्ता प्रधान है। उसके बाद उन्नीसवां देखिए, पक्षी आकाश में उड़ते हैं, यह वाक्य किस वाच्य में, ये हमें बताना है। ओके, पक्षी आकाश में उड़ते हैं। अब यहाँ देखिए कि पक्षी आकाश में उड़ता है या इसकी जगह अगर हम बदा, बदल करके देखें तो यहाँ पर हमें लिंग में बदलाव दिखाई देंगे, क्योंकि यहाँ पे कर्ता कौन है? मुख्य तौर पे पक्षी है कर्ता। तो ये आपका कर्तृवाच्य होगा। कौन सा होगा? कर्तृवाच्य होगा। यहाँ पे कर्ता प्रधान है। उसके बाद अगला देखिए, अगला जो आपका बीसवां दिया गया, मैं सर्दियों में नहीं नहाता हूँ, मैं सर्दियों में नहीं नहाता हूँ। तो यहाँ पर किस प्रकार का वाक्य है? वह सर्दियों में नहीं नहाता है, वे सर्दियों में नहीं नहाते हैं, ओके, हम सर्दियों में नहीं नहाते हैं। तो यहाँ पर अगर आप देखोगे तो किस चीज़ की प्रधानता दी गई? यहाँ पर कर्ता है, कर्म है या फिर भाव प्रधान है। तो यहाँ पे भाव प्रधान है, सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर। उसके बाद देखिए अगला प्रश्न कि रवि से पुस्तक पढ़ी जाती है, रवि से पुस्तक पढ़ी जाती है, यह वाक्य किस वाच्य में, यह हमें बताना है। तो इसमें पहला दिया गया कि कर्म वाच्य में है, दूसरा कर्तृवाच्य में, तीसरा भाववाच्य में, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर है वो ए हो जाएगा, क्रमवाच्य। एक और चीज भी ध्यान रखिएगा, ज्यादातर 99% जो क्रमवाच्य होंगे उसमें से या के द्वारा दिया होता है, से या के द्वारा भी दिया होता है। तो ये भी एक पहचान होती है, रवि से पुस्तक पढ़ी जाती है, तो यहाँ पर क्रमवाच्य, ठीक। उसके बाद बाईसवां देखिए, बाईसवां दिया गया रवि से देर रात तक खाना खाया जाता है। ओके, रवि से देर रात तक खाना खाया जाता है, तो ये किस वाच्य में, ये हमें पहचानना है। तो इसमें चार विकल्प दिए गए, क्रमवाच्य, कर्तृवाच्य, भाववाच्य, कोई नहीं, क्योंकि ऑप्शन तो एक ही रहेंगे, सेम ही रहेंगे इसमें। तो इसमें करेक्ट जो आपका आंसर है वो ए हो जाएगा। यहाँ पर भी कर्म की प्रधानता है, खाना खाया जाता है, क्लियर, खाने की प्रधानता है। और ये याद रखिएगा कि क्रमवाच्य में कर्म दिया होगा और भाववाच्य में कर्म नहीं दिया जाता। क्लियर, जहां कंफ्यूजन हो तो ये भी आप देख सकते हो। उसके बाद तेईसवां जो आपका प्रश्न रहेगा, तेईसवां प्रश्न दिया गया कि वाच्य के भेद होते हैं, वाच्य के भेद होते हैं, कितने भेद होते हैं? पहला विकल्प है यहाँ पे दो भेद होते हैं, दूसरा यहाँ पे तीन भेद होते हैं, तीसरा यहाँ पर चार भेद होते हैं, चौथा यहाँ पर पांच भेद होते हैं। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो आपका पहले ही सबको पता है ना, पूरी हम पढ़ते आ रहे हैं इसमें तो पता है कि तीन ही भेद होते हैं वाच्य के। क्लियर, दूसरी बार मैंने रिपीट किया ये क्वेश्चन। उसके बाद नेक्स्ट देखिए चौबीसवां आपका प्रश्न है, ट्वेंटी फोर्थ, भाववाच्य का उदाहरण कौन सा इनमें से? राकेश पुस्तक पढ़ता है, पिंकी जग गई है, रवि स्कूल जाता है। ओके, इसमें देखिए राकेश, पिंकी, रवि तीनों में क्या है, कर्ता प्रधान है। यहाँ पर पक्षी से उड़ा नहीं जाता, यहाँ पे भाव प्रधान है। भाववाच्य के जितने भी आपको एग्जाम्पल यहाँ पर मिलेंगे एग्जाम में, तो उसमें ज़्यादातर में व्यवस्था, असमर्थता वाले ही मिलेंगे आपको, ज़्यादातर 99.9% वही मिलने वाले। ठीक, तो यहाँ पर भी व्यवस्था, उससे उड़ा नहीं जाता है, उससे खेला नहीं जाता है, उससे पढ़ा नहीं जाता है, इस टाइप के वाक्य। तो यहाँ पे भाववाच्य, क्लियर। उसके बाद नेक्स्ट देखिए पच्चीसवां आपका जो दिया गया एग्जाम्पल, पच्चीसवां है क्रमवाच्य का उदाहरण दिया गया। पहला विकल्प दिया गया चला नहीं जाता है, दूसरा कामना से चिट्ठी लिखी जाती है, तीसरा उससे सोया नहीं जाता है, बच्चे मैदान में खेल रहे हैं। अब यहाँ पे देखिए चला नहीं जाता है तो ये भाववाच्य है, उसे सोया नहीं जाता ये भाववाच्य है, बच्चे मैदान में खेल रहे हैं ये क्या है, कर्तृवाच्य है। तो इसमें करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा, कामना से चिट्ठी लिखी जाती है। ओके, से के द्वारा जो मिलेंगे वो आपको ज़्यादा चांस है कि वो क्रम के हैं, अगर उसमें क्रम दिया गया, क्रमवाच्य। उसके बाद छब्बीसवां देखिए, छब्बीसवां नीचे दिए गए वाक्यों में कौन सा वाक्य कर्तृवाच्य का उदाहरण है। ओके, अब इसमें एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि आपको एक और टाइप का क्वेश्चन भी मिलेंगे आपके एग्जाम में कि इस कर्तृवाच्य को क्रमवाच्य में बदलिए। ओके, अब कर्तृवाच्य को क्रमवाच्य में बदलिए, जो दिया गया ना उसको भूल जाइए। ठीक, आपको क्या करना है, नीचे वाले देखने कि उसमें से क्रमवाच्य कौन सा है। हम एक कंफ्यूज नहीं होना, पूछा तो यही गया ना कि नीचे जो ऑप्शन दिए गए उसमें से सही क्रमवाच्य कौन सा है, सही कर्तृवाच्य कौन सा, सही भाववाच्य कौन सा है, तो वही हमें पहचानना है। ऊपर क्या दिया गया तो उसके ऊपर फोकस करने की जरूरत नहीं होगी आपको। यहाँ पे देखिए अंधा पढ़ नहीं सकता, रमन के द्वारा पत्र लिखा गया, गौरव से चला नहीं जाता, रात भर कैसा कैसे जागा जाएगा, रात भर कैसे जागा जाएगा, यहाँ पे जागा जाएगा भाववाच्य, गौरव से चला नहीं जाता भाववाच्य, रमन के द्वारा पत्र लिखा गया, ये यहाँ पर क्या है, यहाँ पर आपका क्रमवाच्य है, तो ए आपका करेक्ट आंसर रहेगा, अंधे अंधा पढ़ नहीं सकता। ओके, ठीक, अंधे हो जाते तो पढ़ नहीं सकते, यहाँ पे कर्तृवाच्य है, ए आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद देखिए नेक्स्ट सताईसवां हमें दिए गए, खेला नहीं जा रहा है, इस वाक्य में कौन सा वाच्य है, खेला नहीं जा रहा है। पहला क्रमवाच्य है, दूसरा कर्तृवाच्य है, तीसरा भाववाच्य है, चौथा ए और सी दोनों, तो एक साथ नहीं हो सकते। ओके, ये आपको कंफ्यूज नहीं होना, दो तो एक साथ हो ही नहीं सकते। तो यहाँ पे खेला नहीं जा रहा है तो इसमें भाव के प्रधानता, तो सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। उसके बाद नेक्स्ट देखिए अट्ठाईसवां, मैं रोटी खाता हूँ, इस वाक्य में कौन सा वाच्य है ये हमें बताना है। मैं रोटी खाता हूँ, वह रोटी खाती है, तो ये हमें बताना है। तो इस देखिए कि कर्ता के अनुसार ही बदलाव हो रहा है ना, तो यहाँ पे कर्तृवाच्य कर्ता प्रधान है। उसके बाद नेक्स्ट देखिए उनतीसवां हमें दिया गया, उनतीसवां जो आपका है, बच्चों से खेला जाएगा, यह किस वाच्य का उदाहरण है। बच्चों से खेला जाएगा, पहला ये कर्तृवाच्य, दूसरा क्रमवाच्य, तीसरा ये आपका भाववाच्य, चौथा इनमें से कोई नहीं। तो बच्चों से खेला जाएगा, खेला जाएगा उसके ऊपर जोर है, भाव की प्रधानता है, तो सी आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। ओके, क्योंकि इसमें कर, क्रम तो दिया नहीं गया ना कि क्रिकेट खेला जाएगा, क्रम तो है ही नहीं यहाँ पे, नहीं है ना, तो इसका मतलब यहाँ पे क्रम नहीं है, सकर्मक नहीं है, तो क्रमवाच्य नहीं हो सकता। और बच्चों से खेला जाएगा, बच्ची से खेला जाएगा, कोई बदलाव नहीं आया यहाँ पे, नहीं आया ना, लिंग वचन में बदलाव नहीं आ रहा, इसका मतलब यहाँ पे भाव ही प्रधान है। उसके बाद तीसवां प्रश्न देखिए, तीसवां प्रश्न है, राम द्वारा आम खाया जाता है, कौन सा वाच्य है ये हमें बताना है। राम द्वारा आम खाया जाता है, कौन सा वाच्य है ये हमें बताना है। पहला इसमें कर्तृवाच्य है, दूसरा इसमें क्रमवाच्य है, तीसरा इसमें भाववाच्य है, चौथा इसमें से कोई नहीं। इसमें देखिए द्वारा, से द्वारा, के द्वारा या इससे कुछ दिया गया है, तो यहाँ पर क्रम ही प्रधान है। ओके, आम खाया जाता है किसके द्वारा, राम के द्वारा, तो राम करता है वो प्रधान नहीं है। ओके, सीता के द्वारा आम खाया जाता है, यही रहेगा। तो यहाँ पे क्रमवाच्य है, बी आपका करेक्ट आंसर रहेगा। उसके बाद अगला देखिए, अगला जो दिया गया इकतीसवां, ये लास्ट प्रश्न है, मुझसे चला नहीं जाता, मुझसे चला नहीं जाता। अब यहाँ देखिए मुझसे चला नहीं जाता, उससे चला नहीं जाता, कोई बदलाव हुआ? कोई बदलाव नहीं हुआ। क्या इसमें क्रम दिया गया? नहीं दिया गया। तो इसमें कौन सा वाच्य होगा ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताओगे कि इकतीसवें प्रश्न में कौन सा वाच्य। ए बी सी डी नहीं लिखना है, आपको पूरा नाम लिखना है। ओके, पूरा नाम लिखोगे तब आइडिया लगेगा ना, क्योंकि अगर से मैं दो दिन चार दिन बाद देखूंगा तो मुझे याद ही नहीं रहेगा कि इसमें ए कौन सा, बी कौन सा, सी कौन सा है। तो आप पूरा नाम लिखोगे और बताओगे कि यहाँ पर कौन सा आपका वाच्य का रूप रहेगा। तो ये थी हमारी आज की एक इम्पोर्टेंट वीडियो। I hope ये कंसेप्ट आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। इसके साथ साथ आपके हिंदी के एग्जाम में जितने भी टॉपिक आ रहे हैं व्याकरण के, तो वो हमने रस भी डिस्कस कर लिए हैं, अलंकार भी आएंगे आपके, कौन सा अलंकार है, अलंकार भी हमने पहले कर चुके हैं। अलंकार के साथ साथ आपके रचना के आधार पे वाक्य के भेद है वो भी हो चुके हैं। एक पदबंध रहता है वो आपको कल सुबह तक मिल जाएगा। इट मीन्स हमारी हिंदी की तैयारी वो पूरे जोरों शोरों से चल रही है। फिर भी आपका कोई डाउट्स है, कोई क्वेश्चन है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट करके मुझसे पूछ सकते हो। और साथ ही साथ आपको एक्स्ट्रा जो प्रैक्टिस के लिए क्वेश्चंस वगैरह है वो इन बिटवीन मिलते रहेंगे, जैसे कि साइंस में, मैथ्स में, बाकी सब्जेक्ट में मिलते रहे थे। कहाँ मिलेंगे ये आपको टेलीग्राम के चैनल के ऊपर मैं शेयर करता रहूँगा। आज के लिए बस इतना ही। Thank you, bye bye, have a nice day.